जय जिनेंद्र। आज हम गेहूँ के आटे में से बनाएँगे रोटी। आयम्बिल की आगे की रेसिपी देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज मैं गेहूँ के आटे में से चपाती बना रही हूँ। आयम्बिल एक ऐसा तप है जिसमें ऑयल का यूज़ नहीं होता है। तो अगर हम घर में स्टोर करके रखते हैं गेहूँ और उसमें अगर हमने एरंडा तेल लगाया है तो वो वाला गेहूँ यूज़ नहीं होता है। तो हमें बिना ऑयल वाला गेहूँ लेना है, इसे पिसाना है और इसमें से हमें चपाती बनानी है। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा कप लिया है और उसी का ही मैंने बिना ऑयल डाले पानी से आटा गूंद लिया है। अब इसे 10 मिनट रहने देंगे। 10 मिनट के बाद अब हम थोड़ा सा सूखा आटा स्प्रिंकल करेंगे और इसे अच्छी तरह से मसल लेंगे। आयम्बिल एक ऐसा तप है जिसमें आटा गूंदते वक्त ना तो ये ऑयल का यूज़ होता है और ना ही तो चपाती बनाने के बाद घी लगता है। अब रोटी बेलने के लिए थोड़ा सा सूखा आटा ले लेंगे। यहाँ पर मैंने एक व्यक्ति के हिसाब से आटा गूंदा है। एक छोटे से कप से इतना आटा होता है और इसमें से तीन चपाती बनती हैं। तो आप जब भी आटा गूंदे तो आप अपने हिसाब से आटा गूंद लिए। मिट्टी के तवे को मैंने गरम करने के लिए रख दिया है और अब हम चपाती को बेल लेते हैं। यहाँ पे सिर्फ गेहूँ की चपाती मैं बना रही हूँ, पर अगर इसमें बाकी के आटे भी मिक्स कर दे थोड़ा सा तो उसकी भी चपाती बन सकती है। जैसे कि गेहूँ के आटे में हम थोड़ा सा नाचनी का आटा डाल दे या फिर ज्वारी का आटा डाल दे या फिर बेसन डाल दे तो मिक्स आटे में से भी चपाती बन सकती है। इसी गेहूँ के आटे में अगर आप थोड़ा सा नमक डालकर आटा गूंदते हैं और इसे पराठा की तरह बेलते हैं तो इससे पराठा भी बन सकता है। पर ये सब बिना ऑयल और बिना घी के ही बना सकते हैं। इस चपाती को आप मूंग, मठ, गाठिए की सब्जी, मेथी पापड़ की सब्जी, आप किसी भी सब्जी के साथ इसे खा सकते हैं। रोटी एक साइड से पक गई है तो इसे पलट देंगे। इसे गैस पर फुलाना है तो हम दूसरी चपाती हाथ में लेंगे। इस पहली चपाती को चिमटे से पकड़ेंगे और इसे गैस के ऊपर पकाएंगे। तो ये हमारी सॉफ्ट सॉफ्ट रोटी बनकर तैयार है। आज आयम्बिल का पहला दिन है। आशा करती हूँ मैं कि आप सबको ये रेसिपी यूज़फुल होगी। इस साल हमें घर में ही करना पड़ रहा है तो कोई बात नहीं, हम घर में भी आसानी से हर तरह की रेसिपी बना सकते हैं। अब ये गर्मा गर्म फुल्का रोटी तैयार है। आप इसे किसी भी सब्जी के साथ सर्व कर सकते हो। आप देख सकते हो कितनी अच्छी और सॉफ्ट सॉफ्ट रोटी है ये। इसे गर्मा गर्म ही अच्छी लगती है। घर में रहे, स्वस्थ रहे। जय जिनेंद्र।